अगर ब्रेकफास्ट में गर्मा गर्म आलू के पराठे के साथ मक्खन और दही मिल जाए तो मज़ा ही आ जाए। सो, इस recipe को आगे कंटिन्यू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, साथ ही मुझे फॉलो ज़रूर करना इंस्टाग्राम पे भी। तो आलू के पराठे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिए हैं बॉयल और मैश किए हुए आलू। आलू यानी पटेटो में हम ऐड करेंगे प्याज यानी अनियन, थोड़ी सी चॉप की हुई ग्रीन चिली यानी हरी मिर्ची, थोड़े से धनिया यानी कोरिएंडर, फ्लेवर के लिए हल्का सा गरम मसाला, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर यानी लाल मिर्ची पाउडर और नमक यानी सॉल्ट। अब सिंपली कर देंगे इन सबको मिक्स और इसका एक मिक्सचर रेडी कर लेंगे। और जब इस तरीके से मिक्सचर रेडी हो जाए तो हमें इस मिक्सचर की छोटी छोटी बॉल्स बना के रेडी करके रखनी होंगी। अब नेक्स्ट आलू के पराठे के लिए पराठे का आटा हमने ऑलरेडी गूँथ के रख लिया था, जो कि गेहूं के आटे का गूँथा है। अब उसमें से थोड़ा आटा लेके उसकी लोई बना देंगे। अब इसके ऊपर स्प्रिंकल करेंगे थोड़ा सा सूखा आटा और फिर उसे रोल आउट कर देंगे किसी बेलन की हेल्प से। इसे हमें कम्प्लीटली रोल आउट नहीं करना है, थोड़ा छोटा ही रखना है। और फिर इस पर स्प्रेड करेंगे थोड़ा सा ऑयल यानी तेल। तेल को अच्छे से स्प्रेड करने के बाद इसमें आलू के मसाले की बॉल रख देंगे और फिर इसे हर तरफ से अच्छे से फोल्ड कर देना है। और फोल्ड करने के बाद अगर आपको लगे कि आटा थोड़ा एक्स्ट्रा है तो आप निकाल भी सकते हैं। अच्छे से फोल्ड कर लेने के बाद फिर से इस पर स्प्रिंकल करेंगे सूखा आटा और हाथों की हेल्प से इसे अच्छे से पैट करेंगे। और इस तरीके से पराठे को थोड़ा बड़ा कर देंगे। उसके बाद इसे बेलन की हेल्प से बेल लेंगे और इसे इवनली ही हमें हर तरफ से बेलना होगा। तो हमने पराठा बेल लिया है और इसके लिए ऑलरेडी हमने तवे को हीट कर लिया था। अब स्प्रेड करेंगे इस पराठे को तवे के ऊपर। एक साइड से हल्का सेक लेने के बाद इसे फ्लिप कर देंगे यानी पलट देंगे। पलटने के बाद इस पर लगाएंगे थोड़ा सा ऑयल और जब दूसरी साइड से भी हल्का हल्का सिकने लगे तो दोबारा से फ्लिप कर देंगे और सेम इसी तरीके से दूसरी साइड पे भी ऑयलिंग कर देंगे। इसके साथ ही हमें दोनों तरफ से इसे अच्छे से सेक लेना है और हल्का सा क्रिस्पी रखना है। आप चाहें तो ऑयल की जगह बटर या फिर घी भी लगा सकते हैं। तो इसी के साथ सिक चुका है aloo ka parantha. लग रहा है ना एकदम क्रिस्पी और यमी। सो देर किस बात की, जल्दी से इस recipe को शेयर करिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। So I hope you enjoy my today's recipe and thanks for watching my video.